अबे शिनचैन तुझे कहीं पे खाना मिला क्या?
अरे फेंकी मुझे तो कहीं पर खाना नहीं मिल रहा।
अरे यार कितनी देर से हम खाना ढूंढ रहे हैं। आंटी आंटी आपके पास कुछ खाने के लिए है क्या?
भैया मैं तुम्हारी फोटो खींच दूंगी बोलोगे तो।
अरे मुझे फोटो नहीं खिंचवानी, मुझे खाना चाहिए।
खाना तो नहीं है, कैमरा है, कैमरा खाओगे?
कैमरा कौन खाता है, निकलो ऐसे।
अरे फेंकी मैं जल्दी से खाना ढूंढना, मुझे बहुत ही भूख लग रही है।
अरे शिनचैन भूख तो मुझे भी लग रही है, ये बहुत ही ज्यादा अमीर लग रहे हैं। आंटी आंटी आपके पास कुछ खाने के लिए है क्या? Hello aunty.
अरे फेंकी मैं देखो सरी, उन्होंने हेडफोन पहन रखे।
अरे आंटी हेडफोन उतारो ना। अरे हेडफोन उतार।
अरे फेंकी मैं ऐसे सबको मारते रहोगे तो कोई खाना नहीं देगा।
अबे शिनचैन वैसे भी कौन सा खाना दे रहे हैं। अंकल अंकल कुछ खाने के लिए दो ना। अंकल अंकल कुछ खाने के लिए दो ना।
ए लड़के क्या खाएगा बता?
<laughs> मैं, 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 मुझे चाहिए burger, French fries, cold drink.
बच्चे पहले मुझे पकड़ के दिखा फिर खाना दूंगा।
क्या पकड़ना पड़ेगा?
अरे फेंकी मैं उसको पकड़ो।
अरे रुक जाओ अंकल, रुक जाओ, आपको पकड़ लूंगा।
आजा बच्चे पकड़ के दिखा।
अरे रुक जाओ।
अरे मार दिया रे।
अरे अंकल अंकल उठो। अरे क्या हो गया? अरे लगता है ज्यादा तेज पकड़ लिया अंकल को, अंकल तो सो ही गए।
अरे फेंकी मैं जल्दी आओ जल्दी आओ।
अबे क्या हो गया शिनचैन, खाना मिल गया क्या?
अरे फेंकी मुझे हॉट डॉग मिल गया।
क्या हॉट डॉग? आज तो हॉट डॉग खाएंगे। कहाँ है शिनचैन, ये अंकल दे रहे क्या?
अरे फेंकी मैं अंकल तो नहीं दे रहे, इनके पास देखो एक डॉग है, उसको गर्म करते फिर वो हो जाएगा हॉट डॉग।
अबे शिनचैन क्या बोल रहा है, कुत्ते को गर्म थोड़ा करेंगे।
अरे फेंकी मैं चलो ना खा लेते इसको।
अबे शिनचैन तू तो पागल हो गया है। और अंकल अंकल आपके पास कुछ खाने के लिए क्या?
अरे मेरे दोस्त मेरे पास कुछ खाने के लिए तो नहीं है, पर ये सिगरेट है, सिगरेट खाएगा क्या?
सिगरेट पीते हो अंकल? सिगरेट पीना बुरी बात होती है, आप सिगरेट पीते हो तभी आप टकले हो चुके हो। अरे काइजर हमें तो कहीं खाना मिल ही नहीं रहा।
अरे फेंकी मैं ये तो बारिश शुरू हो गई।
अरे यहाँ पे बारिश कैसे शुरू हो गई, जल्दी हमें कहीं पे जाना पड़ेगा वरना हम गीले हो जाएंगे।
अरे फेंकी मैं खाने का क्या हुआ?
अबे शिनचैन खाना तो बाद में ढूंढ लेंगे, पहले बारिश से तो बचे। एक काम करते हैं मेट्रो स्टेशन में चलते हैं, यहाँ पे अंदर बारिश नहीं आएगी। अरे काइजर ये बारिश ने बहुत ही ज्यादा परेशान कर रखा है। वैसे इतनी देर से खाना नहीं मिल रहा था, बाहर बारिश हो गई है तो सारे लोग जाके छुप जाएंगे, अब किसी से हम खाना भी नहीं मांग पाएंगे।
अरे फेंकी मुझे बहुत ही भूख लग रही है, कुछ खिलाओ ना।
अबे शिनचैन मुझे तो मिले कुछ खाने के लिए, तेरे को कैसे खिलाऊंगा। चलो गाइस अब ये मेट्रो स्टेशन में आ चुके हैं, यहाँ पे कम से कम बारिश तो नहीं हो रही।
अरे बेटा तुम्हारे पास कुछ खाने के लिए है क्या?
अरे अंकल मैं तो खुद ही खाना ढूंढ रहा हूँ, मैं इतनी देर से घूमे जा रहा हूँ, मुझे खाना नहीं मिल रहा है।
अरे बेटा इसका मतलब तुम भी मेरी तरह गरीब हो।
हाँ अंकल मैं भी बहुत ही ज्यादा गरीब हूँ।
अरे फेंकी मैं अब क्या करेंगे, मुझे तो बहुत भूख लग रही है।
शिनचैन देख हमें खाना तो मिल नहीं रहा, मैं सोच रहा हूँ मैं ट्रेन के आगे आ जाऊं। ये ट्रेन की पटरी है, यहाँ से मेट्रो जाती है, अब जो भी मेट्रो आएगी वो मुझे मार देगी।
अरे फेंकी मैं मैं भी आपके साथ मरूंगा।
हाँ शिनचैन आज हम दोनों मर जाएंगे, हमने इतने दिनों से ढंग से खाना नहीं खाया है और ना ही हमें खाना मिल रहा है, तो लगता है हमारा मरना ही सही रहेगा।
अलविदा मेरे दोस्तों, हम जा रहे हैं। आखिरी बार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Bye bye.
अरे मेरे बच्चों
ऊपर आ जाओ, मरो मत बच्चों।
नहीं अंकल, हमें मरने दो, हमारे पास खाने के लिए खाना नहीं है, हम मरना चाहते हैं।
अरे बच्चे, मैं पचास साल से इधर रह रहा हूँ, मैंने आज तक नहीं सोचा कि मैं मरूंगा। मैं तुम्हें एक सीक्रेट बताता हूँ, ऊपर आओ। बच्चे, मैं समझता हूँ तुम बहुत ही ज्यादा गरीब हो, पर मैं जो तुम्हें सीक्रेट बताने वाला हूँ, अगर वो तुमने कर लिया तो तुम दुनिया के सबसे अमीर आदमी बन सकते हो।
क्या? कैसे?
बच्चे, ये लॉस सैंटोस बहुत ही ज्यादा पुराना है और लॉस सैंटोस के एंड पॉइंट पर, जहां पर लॉस सैंटोस खत्म होता है, वहां पर कुछ जादुई शक्तियां हैं। अगर उन शक्तियों को जाकर तुम छू लेते हो, उन शक्तियों से तुम जो मांगोगे वो मिलेगा। वो शक्तियां बहुत खतरनाक है, वो किसी भी इंसान को सबसे ताकतवर इंसान या फिर सबसे अमीर इंसान बना सकती है। तो तुम लॉस सैंटोस के एंड पॉइंट पर जाओ और तुम जो चाहते हो वो होएगा।
क्या सही में?
हाँ बच्चे, बस एक दिक्कत है, तुम्हें उस जगह पर आज शाम होने से पहले पहुंचना पड़ेगा, सूरज डूबने से पहले पहले वहां पर पहुंचना पड़ेगा, तभी तुम्हारा काम होगा।
अरे अब क्या दिक्कत है? क्या सूरज डूबने से पहले हमें पर पहुंचना पड़ेगा?
अरे फेंकी भाई, वो तो बहुत ही मुश्किल है।
मुश्किल है, पर अगर तुम पहुंच गए तो तुम्हारी लाइफ हमेशा हमेशा के लिए चेंज हो जाएगी।
अरे अंकल आप टेंशन मत लो, मैं अभी के भी निकल रहा हूँ उस जगह के लिए। तो गाइस हमें जाना पड़ेगा जहां पे लॉस सैंटोस खत्म होता है, वहां पर कुछ जादुई चीजें जो कि हमारी मदद कर सकती है अमीर बनने के लिए। और गाइस अगर मैं वहां पर टाइम पर पहुंच गया तो आखिरकार हमें अच्छा खाना खाने को मिलेगा। शिनचैन जल्दी आ जा।
अरे फेंकी भाई, वहाँ पर जाएंगे कैसे?
शिनचैन हमें किसी से लिफ्ट लेनी पड़ेगी। अंकल अंकल रुक जाओ। अरे अंकल, अरे अंकल मैं लिफ्ट मांग रहा था, मार के क्यों चले गए? अरे एक और मार दिया।
अरे फेंकी भाई, हम इतने ज्यादा गरीब है कि हमें कोई लिफ्ट भी नहीं देता।
हाँ शिनचैन पर क्या करें, हमें वहां पे कैसे भी करके पहुंचना पड़ेगा, हमारे पास टाइम बहुत कम है। रुक जाओ रुक जाओ, इनको रुको। अंकल, अरे ये तो रुक ही नहीं रहे।
ए लड़के इधर आ, इधर आ।
अरे अंकल क्या हो गया?
मैं देख रहा हूँ कि तू कब से लिफ्ट मांग रहा है, मैं तुझे लिफ्ट दे सकता हूँ।
क्या आप मुझे लिफ्ट दोगे? चलो चलो फटाफट से चलते हैं।
अरे बेटा रुको रुको।
अरे अंकल क्या हो गया?
अरे बेटा अगर तुम मेरी गाड़ी को पूरा अच्छी तरह साफ करोगे तभी मैं तुम्हें लिफ्ट दूंगा।
क्या गाड़ी को साफ करना पड़ेगा? अच्छा ठीक है अंकल, मैं आपकी गाड़ी साफ करूंगा, फिर आप मुझे लिफ्ट दे देना। तो गाइस फटाफट से अंकल की गाड़ी यहाँ पे हम साफ करने वाले हैं ताकि उसके बाद हमें वो लिफ्ट दे सके। चलो फटाफट से इस गाड़ी को पूरा का पूरा साफ कर देते हैं।
अरे लड़के बिल्कुल अच्छी तरह करना।
अंकल आप टेंशन मत लो, पूरी गाड़ी चमका दूंगा, बिल्कुल ढंग से साफ कर दूंगा। वैसे मुझे समझ नहीं रहा, इतनी ज्यादा बारिश हो रही कि पूरी की पूरी गाड़ी अपने आप ही साफ हो जाएगी, फिर भी अंकल मुझसे साफ क्यों करा रहे हैं? कोई बात नहीं, अभी हमने इसको पूरा चमका दिया है। अंकल मैंने आपकी गाड़ी पूरी की पूरी चमका दी, अब आप मुझे फटाफट से लिफ्ट दे दो।
अरे बच्चे मुझे देखने दो तुमने कितना काम किया है। अरे वाह, तुमने तो मेरी गाड़ी बहुत ही अच्छी चमका दी। Bye bye.
अरे अंकल रुको।
<laughs> काले लड़के को मैं लिफ्ट नहीं देता। <laughs>
अबे शिनचैन ये क्या हो गया? हमारे साथ तो स्कैम हो गया।
अरे बेकी मैं तो किसने बोला था आपको उसकी गाड़ी साफ़ करने के लिए? आप क्या सफ़ाई वाले हो?
अरे मैंने सोचा था उसकी गाड़ी साफ़ करूँगा तो वो मुझे छोड़ देगा।
अरे बेकी मैं आपके जैसे नंगे इंसान को कोई नहीं छोड़ेगा जिसका कच्चा भी गीला हो रखा है आपको कोई क्यों अपनी गाड़ी में बिठाएगा?
अबे शिनचैन तू मेरी बेइज्जती क्यों कर रहा है? रुक जा, मुझे कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा। मुझे वहाँ पे कैसे भी करके पहुँचना है ताकि उस जादुई जगह से मैं बहुत सारा पैसा मांग पाऊँ, ताकि उस जादुई जगह से मैं बहुत सारा पैसा कमा पाऊँ।
अरे बेकी मैं चलो टैक्सी कर लेते हैं।
अबे क्या टैक्सी कर लेते, मेरे पैसे तो नहीं। रुको मेरे पास एक आइडिया है। अंकल अंकल मुझे लॉस सैंटोस के एंड पॉइंट पर जाना है, चलो फटाफट चलो।
अरे भैया आपके कपड़े कहाँ पर है?
अरे वो किसी गरीब को कपड़े की जरूरत थी, इतनी बारिश में उसको ठंड लग रही थी, इसलिए मैंने अपने कपड़े दान दे दिए।
अरे बेकी मैं क्यों झूठ बोल रहे हो? आप तो खुद एक महीने से सेम कच्चा पहन के घूम रहे हो।
अबे शिनचैन चुप रहना, मैं बात कर रहा हूँ ना। अंकल क्या आप मुझे ले चलोगे?
ले तो मैं तुमको चलूँगा, पर वो बहुत ही ज्यादा दूर है तो बहुत सारे पैसे लगेंगे।
अरे अंकल पैसों की आप टेंशन बिल्कुल मत लो, मेरे पास बहुत पैसा है, फटाफट से मुझे लेके चलो।
अच्छा ठीक है, पहले फिफ्टी परसेंट मुझे दो।
क्या फिफ्टी परसेंट?
मुझे टैक्सी का आधा भाड़ा पहले चाहिए। पहले मुझे पाँच सौ डॉलर दो, फिर पाँच सौ डॉलर बाद में देना।
दादा बाबा।
अरे बेकी मैं दो ना, क्या हो गया?
आ, अंकल मेरी बात सुनो, एक बार कोने में आओ।
अरे कोने में क्या है?
अरे एक बार आओ तो सही, आपसे कुछ बात करनी है।
अरे बताओ क्या हो गया?
अंकल मैं बोल रहा था कि ये साले बंदर, एक तो टैक्सी के एडवांस मांग रहा है पाँच सौ डॉलर और ऊपर से ही बंदर का मास्क पहन के बैठा है। चल शिनचैन।
अरे बेकी हम कैसे जाएँगे?
अबे शिनचैन अब तो हम इसी की टैक्सी में जाएँगे। तो क्या सर अभी हमें ये खतरनाक सी टैक्सी मिल चुकी है। पहले मैं सोच रहा था वो टैक्सी वाले को पैसे देके जाऊँगा, पर मुझे याद आया कि मेरे पास तो पैसे ही नहीं है, इसलिए मैंने टैक्सी वाले को मार दिया। और क्या सर आखिरकार हमें एक खतरनाक सी गाड़ी मिल चुकी है जिसमें हम जा पाएँगे उस खतरनाक सी जादुई लोकेशन पर जहां पे हमें बहुत सारे पैसे मिलने वाले हैं। तो क्या सर वो लोकेशन सही में बहुत ही ज्यादा दूर है, तो हमें बहुत ज्यादा टाइम लगने वाला है वहां पे पहुंचने में।
अरे बेकी मैं यहाँ से ले लो, शॉर्टकट है।
अबे शिनचैन यहाँ पे कौन सा शॉर्टकट है?
अरे बेकी मैं संभालो।
अबे क्या संभालो? अबे शिनचैन तू स्टीयरिंग व्हील को हाथ में लगा, अब ये हमारा एक्सीडेंट हो जाता, मैं अमीर होने से पहले ही मर जाता। तो गाइस सर जब तक हम लॉस सैंटोस के एंड पॉइंट पर पहुंचते हैं, आप फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और comment लिख दो पैसा पैसा, फटाफट से comment कर दो और हम पहुंचते हैं लॉस सैंटोस के एंड पॉइंट पर। तो गाइस सर अभी हम लॉस सैंटोस के एंड पॉइंट पर बस पहुंचने वाले हैं।
अरे बेकी पीछे वाली गली में।
क्या पीछे वाली गली में? अच्छा ठीक है ठीक है, चलो गाइस फटाफट चलते हैं। और सामने देख सकते हो लॉस सैंटोस का एंड पॉइंट है जहां पर हम बस थोड़ी देर में पहुंचेंगे। और गाइस हम होने वाले हैं बहुत ही ज्यादा अमीर, सिर्फ पांच मिनट और हम वहां पर पहुंचते ही बहुत ही ज्यादा अमीर होने वाले हैं। और मैं सोच रहा हूँ सबसे पहले एक लैम्बोर्गिनी लेने की, फिर एक फरारी लेने की, फिर एक बुगाटी लेने की।
अरे अरे फेंकी मेरे पहुंच तो जाओ।
अरे बस पहुंच ही तो गए। अब कौन आने वाला है हमारे बीच में? अब हमारे बीच में सिर्फ ये पत्थर और मिट्टी है जिनको हम क्रॉस करके जाने वाले उस खतरनाक से आइलैंड पे जहां पे लॉस सैंटोस खत्म होता है। ओ भाई साहब क्या स्टंट मार रहा हूं। तो गाइस अभी हम बस पहुंचने वाले हैं।
अरे फेंकी में क्या चल रहा है?
एक सेकेंड, ये यहाँ पे इतने सारे लोग क्यों खड़े हैं?
अरे फेंकी मुझे लगता है सबको पता चल गया।
क्या? अरे ऐसा नहीं हो सकता। अरे ये यहाँ पे क्या लाइन बनी हुई है और ये लोग यहाँ पे सो क्यों रहे हैं? अरे अंकल यहाँ पे क्या चल रहा है?
अरे बेटे, हमें पता चला है लॉस सैंटोस के एंड पर जादुई पावर्स है, इसलिए सब लोग आए हैं।
क्या सबको पता चल गया? वैसे सब लोग आ तो गए तो जा क्यों नहीं रहे?
अरे बच्चे क्या बताएं, पानी के अंदर एक खतरनाक सी शार्क है जिसने ऑलरेडी दस लोगों को खा लिया है। अब सब लोग डर रहे हैं उधर जाने के लिए।
तुम सब लोग डरपोक हो, मैं नहीं डरता, मैं जाऊंगा। मैं दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनूंगा पानी में जाके। ही, ही, ही। मैं किसी शार्क से, mummy mummy shark, mummy shark, mummy मुझे बचाओ।
तुमने देखा, कोई नहीं जाना चाहता पानी में, पानी में खतरनाक सी शार्क है।
अरे फेंकी में आप क्या करेंगे?
अरे शिनचैन कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, मुझे जाना पड़ेगा। रुक जा रुक जा, चुपचाप से देख के आते हैं कहाँ पर है शार्क। शार्क कहाँ पर है? अरे गाइस मुझे तो यहाँ पे शार्क कहीं पर दिख नहीं रही है।
अरे फेंकी में पीछे शार्क,
अबे भागो, शार्क शिनचैन पीछे शार्क किधर है?
अरे फेंकी में अब तो बच गए।
अरे शिनचैन हमारे जस्ट पीछे शार्क थी, पर अभी भी बहुत ही ज्यादा दूर जाना बाकी है और बीच में इतना सारा पानी है। अबे शिनचैन क्या करें? अबे यहाँ पे देख सकते हो कितनी सारी शार्क यहाँ पर आ चुकी है। अबे शिनचैन पानी से दूर रही हो, ये शार्क हमारे ऊपर आके चिपक जाएगी।
अरे फेंकी में तो आगे कैसे जाएंगे?
रुक जा शिनचैन, कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा। मुझे कैसे भी करके एंड पॉइंट पर पहुंचना है, पर कैसे?
अरे फेंकी मैं मैं तो बोल रहा हूँ बहुत तेज भागते हैं।
अबे शिनचैन पानी में भाग तो ना सकते हैं, स्विमिंग करनी पड़ेगी। तो गाइस सर मैं सोच रहा हूँ वहां पे जल्दी से स्विमिंग करने जाने का। रुक जाओ, अब ये लहर आ रही है, जैसे ये लहर जाएगी हम भागेंगे। चल भाग शिनचैन।
अरे फेंकी मैं जल्दी भागो, शार्क आ रही है।
अबे नहीं नहीं नहीं, मुझे मरना नहीं है, जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो। अरे पहुंच गया पहुंच गया।
अरे फेंकी मैं मुझे बचाओ।
अबे शिनचैन आ जा, आ जा।
अरे फेंकी मैं बच गया।
अरे गाइस अभी शिनचैन और मैं इधर तक आ चुके हैं, तो उन लोगों से हम थोड़ा तो दूर आ चुके हैं, पर गाइस अभी पानी में शार्क है, पर यहाँ से थोड़ा सा इजी है जाने का, हम यहाँ से जल्दी जल्दी जा सकते हैं।
अरे फेंकी मैं मुझे बहुत ही डर लग रहा है, मैं नहीं आऊंगा।
अबे शिनचैन आ जा।
अरे फेंकी मैं नहीं आऊंगा।
अरे शिनचैन आ जा, बस थोड़ा सा ही और बाकी है।
अरे फेंकी मैं आप चले जाओ, मैं नहीं आऊंगा, मुझे बहुत डर लग रहा है, यहाँ पर शार्क खड़ी है। अरे फेंकी मैं ये शार्क मेरे जस्ट सामने खड़ी है, आप चले जाओ, मैं यहाँ पे वेट करता हूँ आपका।
तो गाइस अभी शिनचैन पीछे छूट चुका है, क्योंकि गाइस आप देख सकते हो वहां पे जस्ट शार्क आ चुके हैं शिनचैन के सामने और शिनचैन यहाँ पर नहीं आ सकता। तो गाइस मुझे अकेले जाना पड़ेगा आगे। तो चलो गाइस फटाफट से चलते हैं। थ्री टू वन स्विमिंग करो, चलिए स्विमिंग करो, भागो भागो भागो, मेरे पीछे शार्क आ रही है, भागो भागो भागो। अरे बच गया, अरे कहीं, अरे नहीं नहीं नहीं, अरे मुझे लगा मैं नीचे गिर जाऊंगा, पर गाइस मैं यहाँ पर बच चुका हूँ। चलो फटाफट से ऊपर चलते हैं। तो गाइस अभी मैं इस वाले आइलैंड पर आ चुका हूँ। अब मुझे फटाफट से ढूंढना पड़ेगा कहाँ पर वो खतरनाक सी मैजिक शक्तियां जिससे मैं बन सकता हूँ अमीर। तो गाइस मुझे लगा था ये लॉस सैंटोस का एंड पॉइंट है, पर लॉस सैंटोस का एंड पॉइंट तो वहां पर है, मुझे वहां जाना पड़ेगा। अरे ये क्या, मैं तो इधर ही गिर गया। तो गाइस मुझे जल्दी से स्विमिंग करके वहां पे जाना पड़ेगा। और आप देख सकते हो मेरे पीछे कितनी सारी शार्क आ रही है। अबे ये तो बहुत ही खतरनाक है, लगता है इन्होंने मुझे अभी तक देखा नहीं है। अरे नहीं देख ले, ये तो पक्का मेरे पीछे आ रही है। अरे जल्दी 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 चलो। अरे सामने आइलैंड तो आ गया, पर ये शार्क मेरे पास आते जा रही है धीरे धीरे। जल्दी चलना पड़ेगा, जल्दी स्विमिंग करो स्विमिंग करो। अरे गाइस मैं पहुंच गया, अरे बच गया। मुझे पानी से जल्दी से जल्दी दूर जाना पड़ेगा, वरना ये शार्क मुझे कभी भी खा सकती है। अरे मैं तो चढ़ ही नहीं पा रहा ऊपर। तो गाइस अभी मैं बच बचा के इस आइलैंड पर आ चुका हूँ और अभी भी लॉस सैंटोस का एंड पॉइंट बहुत ही ज्यादा दूर है, पर मेरे पास कोई रास्ता भी नहीं है। अब मुझे जल्दी से स्विमिंग करके सीधा वहां पर मैं जाके रोकने वाला हूँ। अगर शार्क ने खा लिया तो ये वीडियो वहीं पर खत्म हो जाएगी। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और हम जाने वाले सीधा उस आइलैंड पर बिना रुके। मैं बिल्कुल भी पीछे नहीं देखने वाला, शार्क आ रही हो या फिर नहीं आ रही हो, मैं बिल्कुल भी देखने वाला। मैं सीधा जाने वाला हूँ उस आइलैंड पर जहां पे लॉस सैंटोस खत्म होता है। जल्दी चलो। हाँ, हाँ, बहुत ही ज्यादा थक चुका हूँ, पर गाइस हम बस पहुंचने वाले हैं। हाँ, हाँ, और ये मैं पहुंच गया। अरे गाइजर मैं यहाँ पर पहुंच गया। और गाइजर आप देख सकते हो अभी तक सूरज ढला नहीं है, वो सूरज बिल्कुल ऊपर है और हम पहुंच चुके हैं इस खतरनाक सी मैजिक दुनिया में। और गाइजर बस हमें इसके अंदर जाना है और जो भी हमें चाहिए वो मांगना है, उसके बाद वो विश पूरी हो जाएगी। चलो गाइजर फटाफट से इसके अंदर जाते हैं और अपनी विश मांगते हैं। तो मैं बन जाऊं दुनिया का सबसे अमीर आदमी। आज तक ऐसा कोई अमीर आदमी ना किसी ने देखा हो, ना उतना पैसा किसी ने सोचा हो। मुझे सिर्फ लॉस सैंटोस का नहीं, मुझे इस दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना है। अरे यहाँ पर तो कुछ हुआ ही नहीं। अरे क्या मैं अमीर आदमी बन गया? मैं अमीर आदमी तो नहीं हो सकता क्योंकि मैंने अभी तक कच्छा पहन रखा है। अरे क्या मैं अमीर आदमी बन गया कि नहीं?
कम इन कम इन, हमें फ्रैंकलिन सर मिल चुके हैं। कम इन कम इन, हमें फ्रैंकलिन सर मिल चुके हैं। ओवर।
अबे ये सब लोग कहाँ से आ गए? इतनी सारे सिक्योरिटी और ये हेलीकॉप्टर बोट्स, अरे पता नहीं क्या आ गया आ गया।
सर आप आखिरकार हमें मिल ही गए, हम तो बहुत ही परेशान हो गए थे। सर आइए बैठिए, हम आपको लेके चलते हैं आपके मेंशन पर।
क्या मेरे मेंशन पर? मेरे को तो मेंशन की स्पेलिंग भी नहीं आती और ये मुझे मेरे मेंशन पर लेके चल रहे हैं। मैं तुम्हारे साथ चल तो लूंगा, उससे पहले मुझे कपड़े चाहिए।
सर के कपड़े चेंज किए जाएं।
अरे ये क्या, ये तो मैंने सोचा नहीं था, पर कोई बात नहीं, मैं बहुत ही ज्यादा मस्त लग रहा हूँ। तो गाइस आप देख सकते हो मैं एक दुबई का शेख बन चुका हूँ। लगता है मैं सबसे अमीर शेख बन चुका हूँ दुनिया का।
चलिए सर आपके घर चलते हैं।
हाँ चलो चलो मजे आएंगे अब तो। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो कितनी सारी सिक्योरिटी मेरे साथ साथ चल रही है। अरे हाँ शिनचैन को भी तो अपने साथ लेना है। चलो फटाफट से शिनचैन को लेके चलते हैं। गाइस सर अभी मैं जाने वाला हूँ अपने मेंशन पर। सोचो यार वो मेरा मेंशन है, पर मैंने आज तक अपने मेंशन को नहीं देखा। वो तो छोड़ो, मुझे तो अब तक मेंशन की स्पेलिंग भी नहीं आती। M E N C O N mansion, पता नहीं यार, छोड़ो यार। अपन फटाफट से शिनचैन को दे। शिनचैन मैं आ गया।
अरे फेंकी मैं भाग गई।
हाँ शिनचैन मैं दुनिया का सबसे अमीर आदमी बन चुका हूँ। और ये देख मैं अभी दुबई का शेख भी लग रहा हूँ। और ये सारी की सारी मेरी सिक्योरिटी है और हम जा रहे हैं मेरे मेंशन पर। क्या तू चलना चाहेगा?
अरे फेंकी मैं जरूर चलना चाहूंगा।
तो आजा फिर शिनचैन बैठ जा। तो गाइस अभी हमारे साथ शिनचैन भी बैठ चुका है। चलो फटाफट से सारी सिक्योरिटी के साथ हम जाने वाले हैं हमारे मेंशन पर। देखते हैं कैसा लगता है हमारा मेंशन। और गाइस मैंने जितनी भी प्लान किए थे कि मैं ये ये करूंगा, मैं वो सब का सब करने वाला हूँ। लैम्बोर्गिनी, फरारी, एक बढ़िया सा मेंशन, एक कार का शोरूम, वो भी मेरा सपना था एक कार का शोरूम खोलने का, वो भी हम आज करेंगे। चलो फटाफट से आपको मैं मिलता हूँ मेंशन पर। तो गाइस अभी हम अपने खतरनाक से मेंशन पर पहुंचने वाले हैं। और गाइस ये मेंशन पूरा का पूरा डेजर्ट के बीचों बीच बना हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हो कितनी सारी सिक्योरिटी है। ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है। और अभी हम अपनी डायमंड की लिमोजीन के अंदर जाने वाले इस मेंशन के अंदर, और हम अंदर आ चुके हैं। तो गाइस आप देख सकते हो ये कितना ज्यादा खतरनाक है। तो गाइस अभी शिनचैन को भी अपने नए नए कपड़े मिल चुके हैं। और गाइस यहाँ पे मेरी गाड़ियों का कलेक्शन आप देख सकते हो। मैंने बोला था ना एक दिन हम लेके रहेंगे लैम्बोर्गिनी, फरारी और भी पता नहीं कौन कौन सी तरह तरह की गाड़ियां हैं। और यहाँ पे दुनिया की सबसे फास्टेस्ट कोनी सैक भी है, ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। और गाइस अगर आप सोच रहे हो कि हमारे पास बस इतनी सी गाड़ियां हैं तो आप बहुत ही गलत सोच रहे हो। अभी आपको लेके चलता हूं हमारे गैराज में। तो गाइस ये हमारा गैराज नहीं था, ये तो गाड़ियां सिर्फ बाहर खड़ी रहती है। अभी आपको लेके चलता हूं हमारे गैराज में। हमारा घर सही में बहुत ही ज्यादा बड़ा है। और गाइस फटाफट से गैराज के अंदर चलते हैं और हम आ गए। तो गाइस आप सबका स्वागत है हमारे खतरनाक से गैराज में। और आप देख सकते हो यहाँ पे कितनी सारी खतरनाक खतरनाक गाड़ी है। यहाँ पे लैम्बोर्गिनी, फरारी और जितनी भी गाड़ियां आप सुपर कार्स बोलोगे सारी की सारी है। और ये सबसे मुझे अच्छी लगती है ये खतरनाक सी फरारी, बहुत ही ज्यादा तेज चलती है। तो गाइस आपने हमारा गैराज तो देख लिया, अब आपको पूरा का पूरा घर दिखाते हैं। कितने सारे फ्लोर यहाँ पर बना रखे हैं। अभी हम एक और नीचे वाले फ्लोर पर आ गए, इधर चलेंगे खतरनाक सा बॉलिंग रूम। तो गाइस हमारे घर में खतरनाक सा बॉलिंग रूम, आप सोच सकते हो कितना ज्यादा खतरनाक है।
और ये पूरा का पूरा बाहर एरिया, यहाँ बैठ के मस्त यार बॉलिंग कर सकते हैं। और अभी चलते हैं इस वाले रूम में और ये हमारा खुद का प्राइवेट सिनेमा, यहाँ पे आराम से बैठ के मूवीज देखो, जो चाहे खाओ पियो ऐश करो, कुछ भी कर सकते हैं। फटाफट चलते हैं अपने अगले रूम में। ये हमने देख लिया, यहाँ पे अपनी बॉलिंग है और यहाँ पर क्या है चलो देखते हैं। ओह ये तो बाथरूम है। तो गाइस यार ये था हमारा नीचे वाला फ्लोर जिसमें बॉलिंग और प्राइवेट सिनेमा है जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। तो सबसे पहले तो हमारा ये मेन एंट्रेंस है जहां से हम अंदर घुसते हैं। तो देखते हैं हमारे घर में क्या क्या है। और गाइस इस घर में क्या क्या है वो तो मुझे भी नहीं पता कि मैं भी पहली बार आया हूँ। और लगता है ये ना हमारा मस्त सा बेडरूम, ये देखो भाई कितना ज्यादा बड़ा है। पहले मैं रोड पे घूम रहा था, रोड पे सो रहा था, रोड पे खा रहा था, पर हमारा खुद का घर है, बाथरूम है और ये खतरनाक सी जकूजी बाथटब जो भी बोलो ये भी है, ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। चलो और देखते हैं हमारे घर में क्या क्या। और यहाँ पे मुझे एक मस्त सी बालकनी दिखाई दे रही है। तो यार ये देखो भाई कितनी मस्त बड़ी सी बालकनी है, यहाँ से लॉस सैंटोस का खतरनाक सी लेक का व्यू आता है। और बाहर हमारा मस्त सा गार्डन भी है, वहां पर भी चलेंगे, पर अभी देखते हैं इस घर में क्या क्या है। तो इस वाले रूम में हमारा एक और खतरनाक सा बेडरूम, ये दूसरा बेडरूम है जहां पे बड़ी सी टीवी लगी हुई है, यहाँ पे आराम से सो और सामने टीवी देखो, ये भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। और ये रहा मस्त सा एक और बाथरूम जिसमें खतरनाक सा बाथटब बना हुआ है। मैं सोच रहा हूँ ये वाला रूम शिनचैन को दे दूं। और ये सारा सारा वार्डरोब बना हुआ है जहां पे कपड़े वपड़े रख सकते हैं। और देखते हैं हमारे घर में क्या क्या है। तो गाइस यहाँ पे खतरनाक सी पूल टेबल, ये मस्त सा पियानो जहां बैठ के मजे कर सकते हैं। और यहाँ पे एक और बेडरूम, ये हमारा गेस्ट बेडरूम है, ये भी हमारा गेस्ट बेडरूम है। अरे नहीं ये तो बाथरूम है, और ये तो और भी अच्छा है। और देखते हैं हमारे घर में क्या क्या है। चलो गाइस यहाँ पे भी एक और खतरनाक सा गेस्ट बेडरूम और ये खतरनाक सा हमारा ऑफिस, यहाँ बैठ के हम काम कर सकते हैं। पर अब इतना सारा पैसा तो काम करने की क्या जरूरत है, हम तो सिर्फ मजे करेंगे। तो गाइस ये वाला फ्लोर तो हमने देख लिया, चलो फटाफट चलते हैं ऊपर वाले फ्लोर में। इसके बाद नीचे वाले फ्लोर पर भी जाएंगे, पर ऊपर वाले फ्लोर पे यहाँ पे एक और खतरनाक सी पूल बॉल टेबल और यहाँ पे मस्त सा सोफा पर बैठो, टीवी देखो, मजे करो। और यहाँ पे बालकनी सही में बहुत ही ज्यादा बड़ी है, आप देख सकते हो ये बालकनी कितनी ज्यादा बड़ी है। यहाँ पे हम पूरा का पूरा भाग सकते हैं, खेल सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। और ऊपर भी ये हमारा मस्त सा मास्टर बेडरूम, मैं सोच रहा हूँ ये वाला बेडरूम मैं रख लूं, ये बहुत ही ज्यादा बड़ा सही में। ये रहा इसका वार्डरोब, ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और इसका पूरा का पूरा बाथरूम भी बहुत ही ज्यादा मस्त है। तो गाइस मुझे कौन सा बेडरूम रखना चाहिए और कौन सा शिनचैन को देना चाहिए, फटाफट से comment करके बता दो। और ये हमारा आउटडोर एरिया जहाँ पे मजे कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हो शिनचैन ने पता नहीं कौन सी दीदी को भी यहाँ पे बुला दिया है। और यहाँ पे भी मस्त सा सोफा है, यहाँ पे बैठ के एंजॉय कर सकते हैं। तो गाइस अब बारी नीचे चलने की, देखते हैं हमारे पास नीचे क्या क्या है। यहाँ से डायरेक्ट जंप करेंगे और ये बड़ा सा सोफा आप देखो कितना ज्यादा बड़ा सोफा है। और ये हमारा बड़ा सा किचन और ये डाइनिंग टेबल जहां बैठ के मस्त मस्त खाना खा सकते हैं। और देखते हैं इस वाले रूम में क्या है। और गाइस इंडोर स्विमिंग पूल, ये देखो भाई ये खतरनाक सा इंडोर स्विमिंग पूल है, यहाँ पे मस्त यार स्विमिंग कर सकते हैं। और ये मस्त सा सोना भी लगा हुआ है, यहाँ पे हम स्टीम बाथ ले सकते हैं, बहुत ही ज्यादा खतरनाक। और देखते हैं हमारे घर में क्या क्या है। और ये हमारा पर्सनल प्राइवेट जिम कितना खतरनाक है, यहाँ पे देखो यहाँ पे सिर्फ शिनचैन और मैं रहते हैं, पर यहाँ पे ट्रेडमिल गिनो कितने, एक दो तीन चार, चार चार ट्रेडमिल सिर्फ दो जनों के लिए, और उसमें शिनचैन तो जिम करता भी नहीं है। मुझे चाहिए ऐसी बॉडी, आप देखना किसी दिन तो मैं ऐसी बॉडी ला कर आऊंगा। चलो फटाफट से बाहर चलते हैं और इस वाले रूम में देखते हैं क्या है। और ये नॉर्मल सा बाथरूम है, इधर ज्यादा कुछ खास नहीं है। और गाइस यहाँ से रास्ता हमारे सीक्रेट रूम में जाने का, चलो अंदर चलते हैं। और आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा का पूरा बार बना हुआ है और दुनिया की सबसे महंगी महंगी बोतलें यहाँ पे रखी हुई है। चलो यहाँ से अपन बाहर निकलते हैं और यहाँ पे एक और सीक्रेट रूम देखते हैं इधर क्या है। और यहाँ पे खतरनाक खतरनाक वेपन्स, इतना सारा कैश और इस तिजोरी के अंदर कुछ खतरनाक सा सामान है। ये सामान मैं जब भी दिखाऊंगा जब मेरे वन मिलियन सब्सक्राइबर हो जाएंगे। अगर आपको ये सीक्रेट सामान देखना तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दो। और गाइस ये देख सकते हो ये कितना ज्यादा खतरनाक है। ये हमारा खुद का प्राइवेट कसिनो, यहाँ पे मस्त मस्त बैठ के कसिनो वाले गेम्स खेल सकते हैं और बहुत सारा पैसा जीत सकते हैं। तो गाइस अब चलते हैं अपने आउटडोर एरिया में, जहाँ पे भाई बहुत ही ज्यादा चीजें हैं। शुरू से शुरू करते हैं। ये अपना पार्टी एरिया, यहाँ पे मस्ती पार्टी कर सकते हैं। और हाँ, हम यहाँ पे एक हेलीकॉप्टर भी खड़ी कर सकते हैं। अभी मेरे पास कोई हेलीकॉप्टर नहीं है, पर मैंने उसका ऑर्डर दे दिया है एक खतरनाक से गोल्डन हेलीकॉप्टर का। वो थोड़े टाइम में आता होगा। चलो देखते हैं हमारे पास और क्या है। यहाँ मस्ती डाइनिंग टेबल है, बैठ के मजे करो। यहाँ पे छोटा सा पूल है, यहाँ पे पूरा का पूरा बड़े बड़े सोफा, पार्टी एरिया, और यहाँ पे हम कैंप फायर बना के मजे कर सकते हैं। और ये हमारा बाहर आउटडोर पूल, हमारे पास एक इंडोर पूल है, एक आउटडोर पूल है जो कि बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, कि बहुत ही ज्यादा बड़ा आउटडोर पूल है। और यहाँ से भी बहुत ही तगड़ा व्यू आता है पूरे पूरे लॉस सैंटोस का। और यहाँ से हमारे पास एक रास्ता है गैराज में जाने का, यहाँ से आराम से जाओ, गैराज में गाड़ी में बैठो और निकल जाओ खतरनाक से घूमने के लिए। और यहाँ से वापस घर के अंदर भी आ सकते हैं। तो गाइस फटाफट से comment करके बताइए घर आपको कैसा लगा। मुझे तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगा। और आपकी सबसे फेवरेट एरिया इसमें से कौन सा था? बॉलिंग रूम, प्राइवेट सिनेमा या, या फिर और कुछ? फटाफट से comment करके बता देना। और गाइस अभी मुझे पता चला है कि हमारे यहाँ हेलीकॉप्टर की भी डिलीवरी हो चुकी है। तो गाइस फटाफट चलते अपने गोल्डन हेलीकॉप्टर के पास और आप देख सकते हैं कितना ज्यादा खतरनाक लग रहा है। तो गाइस हमारे गोल्डन हेलीकॉप्टर की डिलीवरी यहाँ पे आ चुकी है। चलो फटाफट से इसको उड़ाते हैं हवा में। और गाइस आप देख सकते हो हमारे घर का क्या ही व्यू आता है यहाँ से। हमारा घर सही में बहुत ही ज्यादा बड़ा और डेजर्ट के बीचों बीच है। वो अलग बात है, इसके सामने बिल्कुल एक बड़ी सी लेक है। तो फटाफट से comment करके बता दो ये हमारा घर आपको कैसा लगा। मुझे तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगा। तो गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बताना ऐसी लगी वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस आपको मैंने बताया था कि मेरे और भी बहुत सारे सपने थे जो कि हम पूरा करेंगे, पर अगले एपिसोड में मैं आपको खुद का अपना कार का शोरूम खोलूंगा, वो आपको जरूर दिखाऊंगा। तो अगर आपको वो देख रहा है तो फटाफट से comment करो। और गाइस Instagram और Discord डिस्क्रिप्शन में वापस जाकर जाना फॉलो कर लेना। और गाइस हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।